हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपके लिए एक छोटी सी इंफॉर्मेशन लेके आया हूं और बहुत ही इफेक्टिव है। तो देखिए, टोयोटा, जैसे कि आप जानते हैं कि ये कार बनाने वाली कंपनी है, तो इन्होंने एक कोर्स लॉन्च किया है। ये वेबसाइट पे अवेलेबल है, मैं पूरी इंफॉर्मेशन आपको दूंगा। तो ये इसका नाम कोर्स का है XEV शिक्षा, तो इस नाम से ये कोर्स है और ये हाइब्रिड इलेक्ट्रिक व्हीकल के बारे में इंफॉर्मेशन है। ये कोर्स करने के बाद आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा जो आप यूज कर सकते हो कभी ना कभी जब इंटरव्यू में आप बैठोगे। देखिए, आप ऑटोमोबाइल कंपनी में कभी इंटरव्यू में जाते हो तो आपको बड़ा इजी रहेगा, वहां पे आप अपना सर्टिफिकेट दिखाओगे। तो इसलिए ये कोर्स कर लीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कुछ भी इसमें खर्चा नहीं आएगा। किस तरह से करना है, आपको अपना ब्राउजर ओपन करना है, मोबाइल में, लैपटॉप में, कहीं पे भी ब्राउजर ओपन कीजिए और वहां पर जाकर यहाँ पे मान लो, यहाँ पे मैं खोलता हूँ ASDC नाम से, A S D C dot O R G dot in इस नाम से, okay, A S D C dot O R G dot in इस नाम से करता हूँ तो एंटर करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास एक वेबसाइट आ जाएगी, वेबसाइट आ जाएगी और यहाँ पे वेबसाइट में डिटेल आ जाएगी और ये देखिए XEV शिक्षा इस नाम से आएगा। यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक कर देना आपने। रजिस्टर पे जैसे ही क्लिक करेंगे वहां पे एक फॉर्म ओपन हो जाएगा हमारे पास, जिसमें हमें पूछा जाएगा कि आपका फोन नंबर क्या है, ठीक है, मोबाइल नंबर क्या है, उस पे आप डाल देंगे। जैसे मैं अपना डाल देता हूं तो यहाँ पे मैं अपना नंबर डाल देता हूँ, ओके। तो यहाँ पे आपको क्या आएगा, नेक्स्ट एक कोड आएगा, कोड जनरेट होगा, उस कोड के बेस पे आपको लॉग इन करना है। ये मैंने ऑलरेडी लॉग इन कर रखा है इसलिए मुझे इसमें जो है कोड वो नहीं आया है, ऑलरेडी मैंने ये कर रखा है, ओके। यहाँ पे देखिए हमारे पास इसमें अलग-अलग हमारे पास कोर्सेज में मॉड्यूल हैं। Module 1 introduction to hybrid electric vehicle, component, FAQs, और मॉड्यूल 4 है हिस्ट्री ऑफ टोयोटा और ई लर्निंग वीडियोस, ये सब कुछ है। ये इसमें पहला मॉड्यूल ओपन करना है आपने। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक सेकेंड, यहाँ पे आ जाएगा और ये जो है हमारे पास इसमें डिटेल आएगी, वीडियोस होंगी, वो वीडियोस आपको देखनी है और उसके बाद एक छोटा सा एमसीक्यू का टेस्ट देना है। तो एमसीक्यू होंगे हर मॉड्यूल के बाद। जैसे पहला मॉड्यूल है, मॉड्यूल के अंदर वीडियोस हैं, ये देखिए सेशन 1, सेशन 2, ये बहुत ज्यादा बड़ी वीडियोस नहीं है, छोटी-छोटी वीडियोस है, आराम से आपने देखनी है। और इस तरह से ये मान लो इस पे क्लिक करता हूं मैं, इस पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पे मेरे पास वीडियोस ओपन हो जाती हैं। तो ये वीडियो ओपन हो जाएगी।
In a conventional vehicle, various technologies are developed.
तो इस तरह से वीडियोस चलेंगी। तो जो आप देख लोगे वो उसकी वीडियो का यहाँ पे कलर जो है वो ग्रीन हो जाएगा, जो आपने नहीं देखी है उसका रेड रहेगा। जो और कंप्लीट देखनी है आपको, कंप्लीट देखने के बाद यहाँ पे देखिए सेशन टेन असेसमेंट है। असेसमेंट में क्वेश्चन पूछेगा वो एमसीक्यू क्वेश्चन है, इसी के बेस पे इजी है, कोई मुश्किल नहीं है, ज्यादा बड़ी बात नहीं है इसमें। जब सारे मॉड्यूल कर लोगे आप तो यहाँ पे एक ऑप्शन है देखिए, तो ये सर्टिफिकेट का ऑप्शन है। यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा जिसपे टोयोटा अपना लोगो देगा आपको और साथ में एएसडीसी, ठीक है, ये इसका लोगो होगा हमारे पास। ये जो सर्टिफिकेट मिलेगा आपको वो वैलिड है, वैलिड सर्टिफिकेट है। आप जब भी ऑटोमोबाइल की किसी कंपनी में जाओगे तो उसमें आपको काम आएगा। एक बात तो ये होगी कि आपको हर हर जगह मुझे सर्टिफिकेट चाहिए, मुझे है ना, यहाँ पे मुझे जरूरी हो, होगा। एक दूसरी बात तो ये है कि आपकी नॉलेज गेन होगी। अल्टीमेटली आपकी नॉलेज गेन करना ही हमारा फर्ज होता है कि हम अपनी नॉलेज गेन करें, बाद में जॉब का बाद में सोच लेंगे, ठीक है। अभी सिर्फ एक ही चीज ना सोचें कि पैसा पैसा पैसा, हमें नॉलेज गेन करनी है। नॉलेज किस तरह से, क्योंकि आने वाला जमाना जो है वो ईवी व्हीकल में मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का है और हाइब्रिड व्हीकल का है। हाइब्रिड क्या होते हैं और इलेक्ट्रिक अकेले कौन से होते हैं? या अकेले इलेक्ट्रिक वो होते हैं जिसमें सिर्फ हम बैटरी का यूज करते हैं, उसमें हम इंजन का पावर का यूज नहीं करते। हाइब्रिड वो होते हैं जिसमें इंजन भी यूज होता है और साथ में बैटरी भी यूज होती है। ओके, बैटरी भी यूज होती है, दोनों चीजें यहाँ पे यूज होती हैं। ओके, सिंपल सी बात। तो ये हाइब्रिड वाला जो सिस्टम है उसमें ये सारा समझा है, वो देखिए टाइप्स ऑफ हाइब्रिड सिस्टम किस तरह से है, उसमें डिटेल आएगी। और ये इंग्लिश में है, इंग्लिश में है। मैं जानता हूँ बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स हैं जो इसको समझ नहीं पाएंगे, इसमें बहुत दिक्कत आ सकती है कई लोगों के साथ।
Types of hybrid.
तो इसमें बुरा कुछ नहीं है, कोई ऐसा नहीं है कि आपको इंग्लिश नहीं आती है, लेकिन कईयों को दिक्कत आ सकती है। तो मैं अभी के लिए एक सर्टिफिकेट ले लो, आप सर्टिफिकेट ले लो, इसकी मैं हिंदी आपको करके बता दूंगा। ओके, हिंदी में मैं अपनी एक्सप्लेनेशन अलग से दे दूंगा आपको, लेकिन ये सर्टिफिकेट जरूर आप ले लीजिए। आई होप कि आपको ये चीज क्लियर होगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए किस तरह से समझा रखा है, ये सब कुछ मैं आपको समझा दूंगा। ओके, इजी है। तो आई होप कि ये आपको अच्छा लगा होगा वीडियो, और अगर आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना चाहते हैं क्योंकि ये सबको हेल्पफुल होगा, तो जल्दी से जल्दी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। और मेरी ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, उसमें भी नोटिफिकेशन जो है मैं जॉब्स के भी आने वाले टाइम में जॉब्स के बारे में भी इंफॉर्मेशन देता रहूंगा और इसी तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम की भी आपके साथ शेयर करता रहूंगा। Thank you, thank you so much. और ऐप का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। ओके जी, बाय।